हाय दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों आज मैं एक गुड न्यूज़ आपके लिए लेके आया हूँ। bajaj dominar 250 का Price Cut हो चुका है। कितना Price Cut हुआ है, कैसे हुआ है, वो सारी जानकारी दूंगा। लेकिन उससे पहले हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है hemant bhatt और आप देख रहे हैं moto dost. तो यार यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छी बात है कि एफ ने भी अपना प्राइस कम किया और उसके बाद अब bajaj dominar 250 में भी Price Cut हो चुका है। 16,800 यानी 16,800 का Price Cut हुआ है। अब बात करें तो यार bajaj dominar 250 पहले हमें 1,71,000 में पड़ जाती थी और 17,000 का प्राइस कम होने के बाद, मतलब एग्जैक्ट 17,000 नहीं, 16,800 का प्राइस कम होने के बाद 1,54,000 में ये हमें पड़ने वाली है। ध्यान दीजिएगा, मैं सिर्फ और सिर्फ एक्स शोरूम कीमत की बात कर रहा हूँ और स्टेट टू स्टेट थोड़ा बहुत प्राइस आपका अलग भी हो सकता है। तो यहाँ पे यार देखिए बहुत अच्छी बात है, जो लोग डोमिनार पसंद करते हैं, यंगस्टर्स के लिए बहुत अच्छी बात है, जो इस बाइक को परचेज़ करना चाहते हैं अब उनको 17,000 कम पे करने पड़ेंगे। लेकिन यहाँ पे यार दोस्तों एक छोटी सी बैड न्यूज़ भी है। अब देखिए बहुत बड़ी बैड न्यूज़ नहीं है, मतलब इस गुड न्यूज़ के सामने तो वो बहुत छोटी सी बैड न्यूज़ है, लेकिन बैड न्यूज़ है, dominar 250 से ही जुड़ी बैड न्यूज़ है। यहाँ पे बैड न्यूज़ ये कहती है कि भैया यहाँ पे अब आपको सिर्फ और सिर्फ दो कलर ही मिलने वाले हैं, यानी पहले आपको जहाँ चार कलर मिलते थे अब सिर्फ आपको टू कलर ऑप्शन ही मिलने वाले हैं, जो बहुत ही बुरी बात है। मतलब यार एक रेंज होनी चाहिए, वाइड रेंज होनी चाहिए हमारे पास, लेकिन चलो जैसा भी काम तो चलाना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे दोस्तों ध्यान दीजिएगा, आपको कैनियन रेड और आपको चारकोल ब्लैक कलर मिलने वाला है, दो कलर ही मिलने वाले हैं। उसके अलावा जो कलर नहीं मिलने वाले हैं उसके बारे में बता देता हूँ। ग्रीन हो गया और जो वाइन ब्लैक कलर है, ये दोनों कलर आपको नहीं मिलने वाले हैं। अब देखिए ज़्यादातर मैंने देखा है जो डोमिनार लेने वाले हैं, मैक्सिमम डोमिनार लेने वाले पर्सन आपका ग्रीन कलर को ही ज़्यादा प्रेफर करते हैं। यहाँ पे ग्रीन कलर को बंद करना मतलब <laughs> शायद ऐसा लगता है कंपनी ये चाहती है कि लोग ज़्यादा से ज़्यादा 400 लें, मतलब जो ग्रीन कलर के लिए स्पेशली आपका डोमिनार लेना चाहते हैं वो 400 को ले लें, 250 को ना लें। That's why शायद ऐसा कुछ किया गया है। मैं मतलब गैस कर रहा हूँ, ये मैं कोई पक्का आइडिया नहीं कह रहा, लेकिन हाँ मैं गैस ये कर रहा हूँ कि शायद कंपनी ने ये सोचा हो तो that's why उन्होंने ये डिसीजन लिया हो। अब देखिए कंपनी ने यहाँ पे ये बताया है कि ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम से मैक्सिमम जो यंगस्टर्स हैं वो प्राइस बढ़ने के बाद थोड़ा सा निराश है, मतलब क्योंकि बी एस सिक्स में जब से बाइक्स आई हैं सबके प्राइस बढ़ चुके हैं, तो यहाँ पे उनको एक ऐसा एक गिफ्ट दिया जा रहा है कि हाँ भाई अब प्राइस हमने थोड़ा सा कम कर दिए हैं। लेकिन यहाँ पे कंपनी ने ये क्लियर नहीं किया है कि इन फ्यूचर कंपनी और बाइकों में भी क्या प्राइस कम करेगी। अगर कम करती है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं करती है तो वो बुरी बात है। यहाँ पे अगर देखिए मेरे हिसाब से हर बाइक में थोड़ा थोड़ा प्राइस कम कर देना चाहिए, जो भी आपकी मिड रेंज की बाइक्स है थोड़ा थोड़ा प्राइस कम कर देते हैं तो यंगस्टर्स को यार बहुत ज़्यादा वो हो जाएगा, क्योंकि bajaj के साथ मतलब bajaj की पल्सर होगी, डोमिनार होगी, यंगस्टर्स, बेसिकली यंगस्टर्स जो होते हैं वो इन बाइक्स को बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत Price Cut उनको थोड़ा सा राहत दे सकती है। उसके अलावा Price Cut का अगर मैं और चीज़ों के बारे में बात करूं कि Price Cut करने के पीछे और क्या रीज़न हो सकता है, तो जो इसकी कॉम्पिटिटर बाइक है आपकी fz25, थोड़े दिनों पहले मैंने वीडियो बनाई थी, अगर आपने नहीं देखी है तो जाके देख लीजिए, आई बटन में आ रही है, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। तो यार उसमें भी आपका 19,000 का Price Drop देखने को मिला था। तो यार इस हिसाब से देखा जाए तो यार शायद ऐसा भी हो सकता है कि कंपनी ने देखा हो यार fz25 ने भी कर दिया है और उसकी तरफ लोग ज़्यादा जा रहे हैं, तो शायद ये सोच के कंपनी ने 70,000 का आपका Price Drop किया हो, तो ये हो सकता है, मतलब मैं एक आइडिया लगा रहा हूँ। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें कि यार इसमें कितने सीसी का इंजन मिलता है, तो इसमें 248 सीसी का liquid cool single cylinder engine मिलता है, जो आपको 25 bhp की पावर देगा और 23.5 न्यूटन मीटर का शानदार टॉर्क देगा और 6 स्पीड गियर बॉक्स मिलता है, साथ में स्लीपर क्लच भी मिलता है। अब दोस्तों एंड में मैं क्लियर कर देता हूं कि यहां पे बाइक में किसी भी तरीके का चेंज नहीं किया गया है, सिर्फ और सिर्फ दो कलर काटे गए हैं। उसके अलावा बाइक के हार्डवेयर में, सॉफ्टवेयर में किसी भी तरह का कोई भी चेंज नहीं किया गया, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा रूमर्स ये चल रहे हैं कि जब बाइक का प्राइस कम किया जाता है तो उसमें कोई चीज़ें, काफ़ी चीज़ें मतलब काट दी जाती हैं, तो ऐसा कुछ भी कंपनी ने कट नहीं किया है, ये आप मेरे से गारंटी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना। अगर आपको मेरी वीडियोस अच्छी लगती हैं और देखिए टाइम टू टाइम मैं अपडेट देता रहता हूं, तो ऐसे अपडेट्स के लिए जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।